वेलकम बच्चों। कल हमने निरपेक्ष न्याय वाक्य की वैधता की जाँच के बारे में पढ़ा था। आज उसी के ही कंटिन्यूएशन में एक और युक्ति लेते हैं, जो है A I I figure number two. ये है न्याय वाक्य। All great scientist are college graduate. ये मेजर प्रेमिसेज है। Some professional players are college graduate, ये माइनर प्रेमिसेज है और ये कंक्लूजन है कि therefore some professional players are great scientist. ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, एग्जामिनेशन में अक्सर ये पूछा जाता है A I I figure number two की युक्ति के बारे में कि इसकी वैधता की जांच कीजिए। अब इस युक्ति में पहले जो दो आधार वाक्य हैं, मुख्य और अमुख्य आधार वाक्य, इसमें जो कॉमन टर्म है कॉलेज ग्रेजुएट, कॉलेज ग्रेजुएट, इसको हमने एम नाम दिया। पहले मुख्य आधार वाक्य में जो शेष ग्रेट साइंटिस्ट बचा है उसको हमने पी नाम दिया। अमुख्य आधार वाक्य में हमने प्रोफेशनल प्लेयर्स को एस नाम दिया है। कंक्लूजन आपका है एस और पी की फॉर्म में, वो जो होना चाहिए वो है आपके। इसको हम फिर इस तरह से अरेंज करेंगे, ठीक है। अब ये जो युक्ति है इसके मूड ज्ञात करने हैं। मेजर प्रेमिसेस जो है ऑल से शुरू हो रहा है तो इसका मानक आकार ए है। हाँ, माइनर प्रेमिसेस आपका सम से शुरू हो रहा है यानी अंशव्यापी तर्क वाक्य है, इसका मानक आकार आई होगा। और कंक्लूजन भी आपका अंशव्यापी सकारात्मक तर्क वाक्य है, इसका भी मानक आकार आई होगा। तो ये आ गया आपका ए आई आई, ठीक है। और फिगर नंबर आपका ये टू है, एम की पोजीशन इस तरह से है, तो ये फिगर नंबर टू हुआ। अब इसको हम इन फार्मूलाज में कन्वर्ट करेंगे। जैसे ए ए का फार्मूला है S P bar equals to zero, तो इसे हमने P M bar equals to zero इसमें अरेंज किया। आई का फार्मूला है S P not equals to zero, तो S M not equals to zero. Conclusion भी सेम है, S P not equals to zero तो S P not equals to zero. इस तरह से हमने इसको अरेंज किया है। अब हम इसे वेन आरेख में इसकी वैधता की जांच करेंगे। अब इसमें तो आपके वैसे ही अरेंज यूनिवर्सल से ही शुरू हो रहा है, तो आप पहले तीन सर्कल बनाएंगे, एस पी और नाम, ये इनका नामकरण करेंगे। पहला आधार वाक्य कह रहा है पी एम बार, एम का निषेध करते हुए और ये ए यूनिवर्सल है तो इस पी को हम इस तरह से शेड आउट करेंगे। आपको पहले बता चुकी हूँ मैं, यूनिवर्सल आकार के तर्क वाक्य ए और ई इस तरह से शेड आउट होते हैं और पर्टिकुलर या अंशव्यापी तर्क वाक्य आई और ओ इसमें हम एक्स रख करके शो करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका S M not equals to zero. S M का क्षेत्र आपका ये है कि एस और एम का क्षेत्र है। इसमें अब ये जो एक्स है, इस एक्स को कहाँ रखें ये सुनिश्चित नहीं कर पा रहा है कि कुछ ऐसी बात है जो एक से तो संबंधित है पर किससे संबंधित है यह सूचित नहीं कर रहा है। यानी यहाँ पर असमंजस की स्थिति है, संशय की स्थिति है कि एक्स को कहाँ पर रख करके रेखांकित किया जाए। इसलिए ऐसी स्थिति में हम एक्स को लाइन पर रख करके रेखांकन करते हैं। ठीक है, कंक्लूजन आपका है S P not equals to zero. ये हमें केवल देखना होता है। एस और पी का क्षेत्र आपका ये है, ये पूरा एस और पी का क्षेत्र है। इसमें आप देखो ये पूरा छायांकित नहीं हुआ है, ये हाफ साइड तो आपका इस तरह से शेड आउट है और हाफ साइड में एक्स है भी और नहीं भी है। तो यानी कहने का मतलब ये पूरा छायांकित नहीं हुआ है, इसलिए इसका आंसर, इस युक्ति की वैधता की जांच में हम ये आंसर बताएंगे कि चूंकि निष्कर्ष जो है आधार वाक्यों में पूरी तरह से छायांकित नहीं हुआ है, इसलिए यह युक्ति अवैध आकार की है। इसमें एक बात नोट करने वाली है कि A I I figure number two के जितने भी सिलोजिस्म हैं, न्याय वाक्य हैं, वो हमेशा अवैध आकार के ही होंगे, वे हमेशा युक्तियाँ अवैध ही होंगी। इस युक्ति का हिंदी वर्जन मैंने यहाँ नीचे लिख दिया है, जिन बच्चों को वो समझ में ना आए वो इस रूप में भी हिंदी वर्जन में भी देख करके समझ सकते हैं। ठीक है, अब वेन आरेख में किस तरह से युक्तियों की वैधता की जांच की जाती है ये मैंने आपको समझाया है। अब आपको एक संक्षिप्त रूप में दोबारा बता देती हूँ कि मानक आकार निरपेक्ष न्याय वाक्यों की वैधता का परीक्षण करने के लिए वेन रेखाचित्रों का प्रयोग जो है वो सामान्य पद्धति में ही करते हैं। सबसे पहले हम तीन वृत्त बनाते हैं और उन तीन वृत्तों का नामांकन करते हैं, जैसा कि मैंने अभी इस युक्ति में आपको बताया है। फिर दोनों आधार वाक्यों का रेखांकन करेंगे। यदि एक आधार वाक्य यूनिवर्सल यानी सर्वव्यापी या सार्वभौमिक और दूसरा अंशव्यापी हो तो पहले हम सार्वभौमिक आधार वाक्यों का रेखांकन करेंगे। यदि आधार वाक्य यह निर्धारित न करें कि x का रेखांकन रेखा के किस ओर करना है तो x को रेखा पर रख कर के हम अंशव्यापी आधार वाक्यों के रेखांकन में सावधानी बरतनी हमें चाहिए। आखिर में आधार वाक्यों का रेखांकन जो है निष्कर्ष के रेखांकन को अपने में निहित करता है कि नहीं, यह देखने के लिए हमें रेखा चित्र का निरीक्षण करते हैं। यदि वह उसे निहित करता है तो न्याय वाक्य या युक्ति वैलिड है, और अन्यथा न्याय वाक्य जो है इनवैलिड है या अवैध आकार की है। ठीक है, आज ये चैप्टर समाप्त हुआ, कल हम नया चैप्टर लेंगे। Thank you.